हेलो दोस्तों, आज हम लोग पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और चेक करेंगे different different questions different different chapters से सॉल्व करेंगे और चेक करेंगे कि हमारी जेई की प्रिपरेशन कैसी चल रही है। ठीक है, तो देखते हैं जल्दी जल्दी। पहला सेट यहाँ पे दिया हुआ, पहले क्वेश्चन में एक सेट ए दिया हुआ, एक सेट बी दिया हुआ है, ये mod x less than two दिया हुआ है और ये दिया हुआ है और ये डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो मॉड एक्स के बारे में अगर आपको पता है, mod x less than two है तो इसको आप सॉल्व करके निकाल सकते हैं कि ए जो है माइनस टू से, अगर माइनस टू और टू यहाँ पे है तो दोनों को इंक्लूड नहीं करते हुए यहाँ से यहाँ तक होगा ये। ठीक है, उसी तरीके से बी सेट में है x minus three greater than equal to three, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये एक हो जाएगा और ये एक हो जाएगा। ठीक है, x minus two greater than equal to three, इसको सॉल्व करेंगे तो ये निकलेगा x greater than five equal to और x less than equal to minus one. इसको भी आप यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ से माइनस इन्फिनिटी से ये इंक्लूड करेंगे और फिर फाइव से आगे जाएंगे इधर इन्फिनिटी की तरफ। तो ये हो गया सेट बी। अब सेट ए और सेट बी को दोनों को यहाँ पे फिर से एक नंबर लाइन बनाया। ठीक है, ये माइनस इन्फिनिटी तक गया और ये इधर प्लस इन्फिनिटी तक गया। यहाँ पे डाल दिया minus two, minus one, two और फाइव, और फिर बारी बारी से हर एक ऑप्शंस को आप चेक करेंगे। तो ए इंटरसेक्शन बी देखेंगे तो ए फर्स्ट ऑप्शन जो है ए इंटरसेक्शन बी, तो ए दिया हुआ है और बी दिया हुआ है, दोनों में कॉमन देखेंगे आप तो कॉमन कहाँ पे है, ये लाइन और ये लाइन के बीच में ये वाला कॉमन है पार्ट है ना, तो माइनस टू से वन के बीच में दिखा रहा है वो। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे, लेकिन जब आप यहाँ पे तो ओपन सर्कल है, ये इंक्लूड नहीं है तो ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, ए नहीं होगा। उसी तरीके से बी देखेंगे, ए यूनियन बी, ए और बी को जब आप एक साथ लिखेंगे तो फिर देखेंगे कि आ, ये कितना हो रहा है, ए और बी यूनियन कर देंगे तो माइनस टू से टू तक है, ये फिर माइनस वन तक है, तो फिर ये तो ऑप्शन नहीं होने जा रहा है। ठीक है, देखते ही पता चल रहा है। फिर third option A minus B, ये भी नहीं है। डी ऑप्शन इसका ट्रू है, आप देख लीजिए, बाकी सब आप निकाल निकाल के देखिए। डी क्या है, बी माइनस ए, तो बी माइनस ए, तो बी अगर टोटल यहाँ से यहाँ तक ये इंक्लूड करते हुए है और ये फाइव को इंक्लूड करते हुए आगे की तरफ है, इन्फिनिटी की तरफ बी है, उसमें से ए को हटा देना है। ए क्या है, माइनस टू से टू तक है ये, है ना, माइनस टू और टू इंक्लूड नहीं है। इन दोनों को जब हटाएंगे तो कहने का मतलब ये वाला पार्ट जो है हट जाएगा, और इधर तो इससे आगे तो है ही नहीं, तो ये पूरा का पूरा इंक्लूड रहेगा, फाइव से इन्फिनिटी तक तो रहना है इसको। ठीक है, और फिर ये ओपन सर्कल हट गया, यानी कि क्लोज सर्कल वाला माइनस टू जो होगा वो इसके साथ आएगा यहाँ तक। ठीक है, तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू और फाइव से इन्फिनिटी, इसी को आप दूसरे भाषा में ऐसे भी लिख सकते हैं, मतलब ये यहाँ से माइनस टू से ये बीच में क्या छूट गया यहाँ पे माइनस टू से फाइव, तो वही लिखा हुआ है आर माइनस माइनस टू से फाइव हटके, तो डी इसका ऑप्शन ठीक है। ठीक है, ये सब क्वेश्चन आपसे सॉल्व होने चाहिए। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। ये क्या बोलता है कि let f R to R ये डिफाइन है, we define f of x equal to x by one plus x square दिया हुआ है, इसका रेंज निकालना है, तो सिंपल क्वेश्चन है, है ना। इसको आप सिंपली बना सकते हैं वाई मान के, एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है तो एक्स बाई इसको वाई मान लिया हम लोगों ने, y equal to x by one plus x square. फिर इसको यहाँ पे क्वाड्रेटिक बना दिया एक्स के एक्स में एक्स स्क्वायर वाई इस तरह से। फिर इसका ए निकाल लिया, a equal to y, b equal to minus one, c equal to y हो गया, है ना। तो फिर रियल एक्स के लिए d greater than equal to zero होना चाहिए, यानी कि b square minus four a c greater than equal to zero. तो यहाँ पे जो जो चीज़ है यहाँ पे वैल्यू डाल दिया, तो फिर one minus four y square या four y square minus one is less than equal to zero, y square minus one by four this, ये भी हो गया y minus one by two. और ये तो हम लोगों ने बहुत बार देखा है कि बीच में नेगेटिव और दोनों तरफ पॉजिटिव हो जाता है जब यहाँ पे ये पॉजिटिव होता है। इसका एक अलग वीडियो में लिंक दे दूंगा अगर आपको नहीं आता है तो क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटीज़ के बारे में। और यहाँ पे है less than equal to zero के लिए, तो जो लेस देन के लिए माइनस वन से माइनस वन बाई टू से वन बाई टू तक, और ये इक्वल टू है तो ये भी यहाँ पे इक्वल टू होगा, तो माइनस वन बाई टू से प्लस वन बाई टू तक कौन सा ऑप्शन है, आ, ये वाला ए ऑप्शन इसका ट्रू है। इसमें क्या है कि एक कॉम्प्लेक्स नंबर दिया हुआ है x plus i y, non zero complex number such that z square equal to i, और ये जेड स्क्वायर दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। ये सब सिंपल सिंपल बातें हैं। Line y equal to x कहाँ पे होगा, ये जो जेड है कॉम्प्लेक्स नंबर ये किस लाइन पे होगा ये देखना है। तो z square equal to i z square दिया हुआ है, है ना, यही क्वेश्चन दिया, इसी को लेके आगे बढ़ना है हम लोगों को। तो जेड के जगह पे एक्स प्लस आई वाई डाल दिया दोनों तरफ, ठीक है। और ये तो आपको फॉर्मूला पता है सिंपल सा, ठीक है। ये सब अगर नहीं पता है तो फिर जेई में बैठने के लिए नहीं जाना है, ठीक है। ये हो गई बात। अब ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस इतना, इसको अब एक्सपेंड कर रहे हैं हम लोग, x square plus i square a square a plus b का whole square, right, a square i square y square plus this equal to i, और ये रूट का स्क्वायर है तो फिर इतना हो गया, ठीक ना। और i square equal to minus one, तो x square minus y this this. अब इसके रियल पार्ट को और इमेजिनरी पार्ट को अलग अलग कर लिए, ये और ये, ठीक है। अब क्या करना है कि एक्स स्क्वायर ये इधर जीरो है तो जीरो प्लस आई जीरो है, तो दोनों को कंपेयर कर लो, रियल पार्ट रियल पार्ट और कंपेयर इमेजिनरी पार्ट्स को। तो x square minus y square equal to zero हो गया, और इस पार्ट को भी यहाँ पे जीरो कर दिए। दोनों तरफ से देखे कि इधर से आ गया y equal to plus minus x, इधर से आ गया वाई इक्वल टू एक्स, दोनों में कॉमन क्या है, वाई इक्वल टू एक्स, यानी कि जेड जो है वो कहाँ पे होगा, y equal to x line पे, ठीक है। देखते हैं next problem, question number four. इसमें क्या है, ये एक क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, और ये बोल रहा है कि इसके ये चार ऑप्शंस हैं, इसको सॉल्व करने। तो सिंपल सी बात है, अगर आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर के बारे में पता है तो आपको ये क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा, अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर नहीं जानते हैं तो फिर ये नहीं बनेगा, है कि नहीं। तो इसमें सिंपल सी बात है कि ये ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स स्क्वायर है प्लस टू, ये एक्स है ग्रेटेस्ट इंटीजर, और फिर ये जैसे ये प्लस टू इसके अंदर है तो इसको आप बाहर भी कर सकते हैं, है ना। ये सिंपल सी बात है ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर में। तो फिर ये प्लस फोर बाहर आ गया यहाँ पे, two into two is two into two is four, तो यहाँ पे फोर बाहर आ गया और फिर माइनस सेवन पहले से था तो ये माइनस थ्री हो गया, है ना, दिस। अब इसको फिर से एक सिंपल क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरफ आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये माइनस थ्री है तो फिर प्लस थ्री हो गया, और फिर ये माइनस वन डाल दिया यहाँ पे, फिर यहाँ पे ये कॉमन ले लिया हम लोगों ने, तो फिर greatest integer x plus three minus one और ये हो गया। अब इन दोनों में कॉमन ये हो गया, तो इसका मतलब greatest integer equal to one हो सकता है और greatest integer equal to minus three हो सकता है, है ना। ग्रेटेस्ट इंटीजर वन कहाँ कहाँ पे होगा, वन से लेके टू तक, टू नहीं होगा, है ना। टू को अगर इंक्लूड कर देंगे तो फिर तो टू हो जाएगा, राइट, तो टू होना नहीं है। इसका मतलब वन से टू के बीच में, इसका भी एक वीडियो है, अगर आप नहीं देखें तो उसको देखिए, मैं लिंक दे दूंगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर का सभी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे अगर नहीं है तो। और greatest integer x equal to minus three है तो ये एक्स माइनस थ्री से माइनस टू के बीच में होगा, ठीक। अब आते हैं ऑप्शंस के ऊपर, क्या बोल रहा है, एग्जैक्टली फोर इंटीग्रल सॉल्यूशंस, ऐसा तो नहीं है। इंटीग्रल सॉल्यूशन मतलब एक दो तीन चार इस तरह से कोई हो तो इंटीजर वाले, तो यहाँ पे तो नहीं है। वन से टू के बीच में तो बहुत सारे नंबर्स हो सकते हैं, है ना। यहाँ पे बोला है एग्जैक्टली फोर इंटीग्रल, ऐसा तो नहीं है, ठीक है। इन्फिनेटली मेनी सॉल्यूशंस, हाँ ऐसा तो है, लग रहा है। नो इंटीग्रल सॉल्यूशंस, ऐसा भी नहीं है। वन और माइनस थ्री तो इंटीग्रल सॉल्यूशंस हैं, तो ये भी नहीं होगा। एग्जैक्टली टू सॉल्यूशंस, ऐसा भी नहीं है। इन्फाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस, ये पॉसिबल है, क्यों? क्योंकि वन भी इसका आंसर है, वन पॉइंट टू भी है, वन पॉइंट टू वन भी है, इसके बीच में ही इन्फाइनाइट नंबर्स हैं, इसके बीच में भी इन्फाइनाइट नंबर्स हैं, तो ये वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, ये क्या है, ये मैट्रिक्स का क्वेश्चन है। लेट ए इक्वल टू इतना दिया हुआ है और बोल रहा है कि a to the power thirty two है, इक्वल टू दिया हुआ है, then alpha क्या होगा। यहाँ पे sine alpha cos alpha cos alpha इस तरह से दिया हुआ है, तो थर्टी टू बार तो मल्टीप्लाई मैट्रिक्स करेंगे तब तो पेपर ही खत्म हो जाएगा, है ना। आप पैटर्न चेक कर लीजिए एक बार, ए स्क्वायर निकालिए, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन आपको आता होगा, ठीक है। इस तरह से मल्टीप्लिकेशन करते हैं, कॉस कॉस स्क्वायर, इसको इसको, फिर इसको इसको, cos square alpha minus sine square alpha, फिर इसको और फिर नीचे वाले को। तो इस तरह से ये सारे टर्म यहाँ पे हम लोगों ने लिख दिए। अब मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे मैं नहीं समझाने जा रहा हूँ, ठीक है, ये मुझे पता है कि आपको आना चाहिए अभी, राइट। तो ए स्क्वायर इक्वल टू हो गया, इसका फॉर्मूला क्या होता है, कॉस टू अल्फा, इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, साइन टू अल्फा, है ना, sine alpha cos alpha, two sine two sine A cos B, sine two alpha, फिर ये माइनस साइन अल्फा ऊपर में यहाँ भी, ठीक है, साइन टू अल्फा, फिर यहाँ पे कॉस टू अल्फा, ठीक है। तो ये ए स्क्वायर इक्वल टू इतना आ गया। तो सिमिलरली हम लोग बोल सकते हैं सिमिलर वे में कि अगर ए का पावर थर्टी टू होगा तो ये टू अल्फा की जगह पे थर्टी टू अल्फा हो जाएगा, ठीक है। और फिर ये इक्वल टू यहाँ पे हम लोगों को दिया हुआ है ये वाला मैट्रिक्स zero one minus one zero, ठीक है, तो इसको इक्वेट कर देंगे हम लोग, cos thirty two alpha equal to zero और फिर sine thirty two alpha equal to one. यहाँ से हम लोग देखेंगे कि alpha equal to pi by sixty four आ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम, यहाँ पे क्या है, A minus two B plus C equal to one दिया हुआ है और F F of x equal to ये डिटर्मिनेंट यहाँ पे दिया हुआ है, x plus A x plus B x plus C इस तरह से ये दिया हुआ है। तो then F of ये फंक्शंस का वैल्यू यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा इसमें से ट्रू है।
तो आप ये देखो यहाँ पे कि a minus two b plus c दिया हुआ है, तो कैसे भी करके अगर आप कहीं पे a minus two b plus c ले आते हो तो अपना काम बन जाएगा। देखते हैं करके, यहाँ पे आर वन को ऑपरेट कर दो, R one minus two R two और प्लस आर थ्री, क्यों? क्योंकि ए है, फिर माइनस टू बी चाहिए तो R one minus two R two और फिर प्लस आर थ्री, ये कर देंगे तो ये फर्स्ट टर्म ही अपना आ जाएगा a minus two b plus c, ठीक है। और फिर उसी तरीके से ये जीरो हो जाएगा, फिर यहाँ पे भी जीरो, तो बहुत ईजी हो गया। और इस पे तो कुछ किए नहीं हम लोग, तो ये सो ऐसे ही रह जाएगा। फिर इसके रिलेटेड इसको एक्सपेंड कर देंगे, one minus two b plus c, और ये वाला छोटा मैट्रिक्स बन जाएगा इधर, है ना, मतलब डिटर्मिनेंट। फिर इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे कितना हो जाएगा ये, ये तो इक्वल टू वन दिया हुआ है, इक्वल टू वन, तो इसका वैल्यू खत्म, ये हो गया कितना, इधर एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर, फिर माइनस ये वाला, ठीक है। इसको अब हम लोगों ने सॉल्व कर लिया तो देखा कि इक्वल टू ये सब कट छट जाएगा, यहाँ पे सब कट के ख़त्म, वन बच जाएगा यहाँ पे नाइन नाइन और minus eight equal to one, तो ये तो कांस्टेंट फंक्शन निकल के आ गया, यानी कि एफ ऑफ एक्स के अंदर ये एक्स कुछ भी हो इक्वल टू वन ही आता है। तो देखो यहाँ पे एफ ऑफ वन कहाँ पे है, राइट हैंड साइड में, वो देखो आंसर हो जाएगा वन यहाँ पे है, यानी कि ये वाला आंसर हो जाएगा और बाकी कुछ भी नहीं हो सकता। अब है क्वेश्चन नंबर सेवन। अब देखो यहाँ पे ये क्या बोलता है कि if the system of linear equation, ये तीन इक्वेशन यहाँ पे दिए एक दो तीन, और बोल रहा है कि नॉन जीरो है, नॉन जीरो सोल्यूशन, then ये इसमें से कौन सा ट्रू है, ये देखो। तब इसको सॉल्व कर लो यहाँ पे, टू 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 इसका क्या है coefficient two two two, two eight three b, four c, फिर यहाँ पे ए बी सी सबको डाल दिया, इक्वल टू जीरो कर दिया यहाँ पे, ठीक है। और इसको अब हम लोगों ने जीरो बना दिया, ऐसे भी आप कर सकते हो डायरेक्ट, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, एक लाइन का तो है ही, टू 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 कर भी सकते हो। फिर अगर आप जीरो बना दिए तो एक लाइन में बन जाएगा, इसको जीरो कर दिया, इसको जीरो कर दिया, R two minus R one करके फिर R three minus R two में से टू घटा दो दोनों तरफ, ठीक है। तब इसको सॉल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा, ठीक ना। इसको सॉल्व ही करना है और कुछ करना है नहीं। सॉल्व करते करते आपको लास्ट में ये पता चलेगा कि ये वाला टर्म आ गया two by b equal to one by a plus one by c, तो इसका मतलब a b c are in H P, ठीक है। है क्या answer, A B C are in H P नहीं है, तो फिर a by b, one by a, one by b, one by c A P में हो जाएगा, ऐसा है क्या? हाँ है ना, तो ए इसका ऑप्शन हो जाएगा सही। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर एट, इसमें क्या है, टू का power one by four, four का पावर वन बाई सिक्सटीन, इस तरह से दिया हुआ है इन्फिनिटी तक, तो इसका वैल्यू कितना होगा ये पूछ रहा है, ठीक है। यहाँ पे A B C D option दिए हुए हैं, तो यहाँ पे आप सिंपल क्या कर सकते हो, ये फोर है तो इस फोर को यहाँ पे टू बना दो, टू का पावर टू कर दो, तो टू टू इंटू टू कितना हो जाएगा फोर, फिर टू है यहाँ पे एट है, इस एट को यहाँ पे टू का पावर थ्री कर दिए, तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाई फोर हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे वन बाई एट हो जाएगा, वन वन बाई सिक्सटीन हो जाएगा। तो अब यहाँ से टू कॉमन ले लो सब में, तो ऊपर में कितना हो जाएगा one by four plus one by eight plus one by sixteen up to infinity, है ना। तो अब देखो sum of G P infinity term तक है, तो a by one minus आर हो जाएगा, तो सिंपल सी बात हो गई है ना। तो टू तो यहाँ पे है ही, उसका पावर में ए क्या फर्स्ट टर्म कितना है वन बाई फोर, इसका कितना है आर वन बाई टू है, है ना। तो one minus one by two इसको सॉल्व कर दो तो इतना वो टू का पावर वन बाई टू यानी कि रूट टू इसका आंसर निकल के आ गया, सिंपल है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लिमिट से है ये, limit x tends to zero, ये दिया हुआ साइन स्क्वायर एक्स इतना इक्वल्स टू इतना। इसको पहले आप चेक कर लो, एक्स डाल के, एक्स इक्वल टू जीरो डाल के देखो, साइन जीरो जीरो हो जाता है ऊपर में, और फिर यहाँ पे जीरो डालने से कॉस जीरो वन हो जाता है, one plus one is two हो जाता है, तो root two minus root two तो जीरो बाई जीरो फॉर्म निकल के आ गया, ठीक है। तो लॉपिटल रूल यहाँ पे लगा सकते हैं हम लोग। अब इस रूल के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं, जो कि मुझे नहीं लगता है कि आपको नहीं आ, आता होगा, आना चाहिए, फिर भी अगर नहीं आता है तो इसका भी एक वीडियो आप देख सकते हैं, मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है। इसमें क्या होता है, ऊपर में डिफ्रेंशिएट कर दो, नीचे में डिफ्रेंशिएट कर दो, अलग अलग, ऊपर नीचे किसी को किसी से मतलब नहीं है। साइन स्क्वायर एक्स को कर दो डिफ्रेंशिएट और इसको भी डिफ्रेंशिएट कर दो, ठीक है। तो इसका तो ये डिफ्रेंशिएशन हो गया, इसका ये डिफ्रेंशिएशन हो गया। अब दोनों को सॉल्व करो, सॉल्व करके एक्स का फिर यहाँ नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे डालो जीरो, जब यहाँ पे क्या हो गया साइन एक्स साइन एक्स यहाँ पे कट जाएगा, ठीक है। तो फिर उसके बाद जीरो डालने से ये कोई फॉर्म में नहीं आ रहा है, डिटर्मिनेट फॉर्म में, तो फिर आप यहाँ पे आप पुट कर सकते हो जीरो। तो ऊपर में हो गया फोर, फिर नीचे में वन प्लस वन, इसको सॉल्व करोगे तो फोर रूट टू आंसर आ जाएगा इसका। किधर है four root two, four root two इसका आंसर आ जाएगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें क्या है, ये कंटिन्यूटी से है रिलेटेड। अब देखो यहाँ पे एफ इक्वल टू ये दिया, ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं जेईई मेन के, ठीक है। तो एफ यहाँ से यहाँ तक डिफाइंड है माइनस वन से three to real numbers, right. और ये एफ ऑफ एक्स यहाँ पे दिया हुआ तीन इंटरवल में, तब ये पूछ रहा है कि क्या क्या इसके ऑप्शंस हो सकते हैं। तो पहले सबसे पहले तो इसको आप देखेंगे ये क्या है, ग्रेटेस्ट इंटीजर है यहाँ पे, और ये यहाँ पे मॉडुलस है। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर के मॉडुलस में तो कोई फर्क नहीं पड़ने जाना है फिलहाल, अगर जीरो होता तो फर्क था, जीरो तो है नहीं इधर यहाँ पे, ठीक है, नहीं कंटिन्यूटी में भी वैसे भी फर्क नहीं पड़ेगा, राइट। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर पे सिर्फ फर्क पड़ सकता है, तो देखते हैं क्या फ़र्क पड़ सकता है। क्या फ़र्क पड़ेगा कि माइनस वन से वन तक था, तो यहाँ पे अगर इस एक्स को माइनस वन से जीरो तक अगर करेंगे हम, ठीक है, माइनस वन से जीरो तक, जीरो इंक्लूड नहीं है, तब ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा यहाँ पे, वो बताइए, माइनस वन हो जाएगा। माइनस वन से जीरो तक माइनस वन को इंक्लूड करते हुए और इसको करते हुए अगर होगा एक्स बिलोंग्स टू इतना, तो इसका वैल्यू कितना होगा, इसका वैल्यू माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। ये ग्रेटेस्ट इंटीजर के बारे में है तो माइनस एक्स हो जाएगा, ये तो माइनस हो गया यहाँ पे, जीरो से नीचे एक्स क्या हो गया, माइनस वन से जीरो तो एक्स निगेटिव, तो मॉड एक्स तो निगेटिव हो गया, ठीक है, और ग्रेटर इंटीजर एक्स का वैल्यू माइनस वन हो गया, और ये यहाँ से यहाँ हो गया। फिर जीरो से वन के बीच में देखेंगे, जीरो से वन के बीच में जब देखेंगे तो क्या होगा यहाँ पे, जीरो से वन के बीच में अगर देखेंगे तो जितना एक्स रहेगा उतना हो जाएगा। ये मॉड एक्स, ये वाला जो एक्स है ये कौन सा मॉडुलस ऑफ एक्स, वो तो जीरो होने से क्या हो जाएगा, जीरो से एक्स के बीच में जो भी वैल्यू देंगे तो वो एक्स रह जाएगा। लेकिन ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स के केस में अगर जीरो से वन के बीच में कोई भी वैल्यू होगा तो उसका वैल्यू तो जीरो हो जाएगा, तो सेकेंड वाला टर्म जो है यहाँ पे वो जीरो हो जाएगा, तो सिर्फ बचेगा क्या, एक्स। तो इस टर्म में सिर्फ एक्स बच गया। फिर नेक्स्ट यहाँ पे तो ग्रेटेस्ट इंटीजर नहीं है तो इसमें लफड़ा नहीं है, और माइनस का भी नहीं है तो इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। वन से टू के बीच में ये फिर एक्स प्लस एक्स ही रह जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये पॉजिटिव ही है तो पॉजिटिव में मॉडुलस में पॉजिटिव ही होगा, तो एक्स प्लस एक्स, फिर यहाँ भी टू से थ्री में ये हो गया, ठीक है। तो अब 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 क्या हो गया, ये फंक्शन ब्रेक हो गया इस तरह से, ठीक। अब यहाँ पे देखो कि कौन कौन सा पॉइंट है जहाँ पे कुछ कुछ हो सकता है, जैसे जीरो एक पॉइंट है, वन एक पॉइंट है, क्यों, क्योंकि वन पे डेफिनेशन चेंज हो रहा है यहाँ पे और यहाँ पे, है ना, जीरो पे हो रहा है, वन पे हो रहा है और टू पे हो रहा है, तीनों जगह पे हम लोग चेक करेंगे क्या कंटिन्यूटी, क्योंकि डिसकंटिन्यूटी के बारे में मतलब कंटिन्यूटी के बारे में ही पूछ रहा है। तो एक्स इक्वल टू जीरो पे देखेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे यहाँ पे। लेफ्ट हैंड निकालने के लिए जीरो से पहले वाला फंक्शन कौन सा है, ये वाला, ये वाला माइनस एक्स माइनस वन, तो यहाँ पे जीरो डालो तो ये माइनस वन होता है। आर एच एल अगर इसका निकालेंगे तो इसके जीरो से आगे वाला फंक्शन ये है एक्स, एक्स तो जीरो आ गया, दोनों ये माइनस वन ये जीरो, दोनों इक्वल नहीं है, तो ये क्या हो गया, कंटिन्यूस नहीं हुआ, राइट। अगर दोनों इक्वल होगा तब तो कंटिन्यूटी होगा, ये कंटिन्यूस नहीं है तो नॉट कंटिन्यूस, ठीक है। अब सेकेंड में देखते हैं एक्स इक्वल टू वन पे, तो वन का लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे तो ये वाला फंक्शन आएगा, ठीक है, वन से पहले वाला तो एक्स हो गया, यहाँ पे वन, इसका राइट हैंड लिमिट निकालेंगे तो ये वाला फंक्शन आएगा, वन के आगे वाला, वन से टू तक, तो एक्स प्लस एक्स है, तो यहाँ पे टू निकल गया, इसमें भी एल एच एल वन आ गया, आर एच एल टू आ गया, तो ये भी नॉट कंटिन्यूस हो गया, ठीक है। अब एक्स इक्वल टू टू पे देखेंगे, टू से पहले वाला एल एच एल मतलब टू माइनस टू पहले वाला कौन सा फंक्शन, ये वाला, तो यहाँ पे एक्स प्लस एक्स है तो ये हो गया फोर। आर एच एल जब निकालेंगे तो दो से आगे वाला फंक्शन ये है तो एक्स प्लस टू है, तो ये भी एक्स प्लस टू मतलब two plus two equal to four, तो ये तो कंटिन्यूस हो गया, ठीक है, यानी कि दो जगह पे ये नॉट कंटिन्यूस हो रहा है। तो अब देखो ऑप्शन यहाँ पे ओनली टू पॉइंट्स, तो ये हो गया, then then f discontinuity at only two points, ठीक है, कहाँ कहाँ पे, जीरो और वन पे हो गया आंसर। अब देखो ये है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या है, x to the power k दिया हुआ है, वाई टू द पावर के, ये क्वेश्चन आपको इनकाउंटर होना चाहिए, हुआ होगा कभी ना कभी, ये दिया हुआ है तो d y by d x plus y by x का power one by three equal to zero, ये भी दिया हुआ है, देन फाइंड के, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो फंक्शन दिया हुआ है, ये जो इक्वेशन दिया हुआ है, उसको आप डिफ्रेंशिएट कर लो दोनों तरफ, डी वाई डी एक्स कर लो, d y d x, d y d x, तो ये तो हो गया कितना, के एक्स के माइनस वन, यहाँ पे वाई है तो वाई का के वाई हो गया माइनस के के वाई के माइनस वन, और फिर वाई का फिर से हो गया d y by d x, और ये तो कांस्टेंट टर्म है तो इसका इधर जीरो हो गया, है ना। अब यहाँ पे हम लोगों को करना क्या है, इसको मैनिपुलेट करके कैसे भी इस टर्म में लाना है, ठीक है, d y by d x इस तरह से लाएंगे, फिर इक्वेट कर लेंगे हम लोग, ठीक। तो यहाँ हो गया कितना, इसको सॉल्व करो हो जाएगा वो, यहाँ पे इस तरह से ये हो गया, फिर d y by d x को एक तरफ ले आए, फिर इसको इधर ले आए, तो एक्स बाई वाई निकला, इस एक्स वाई वाई को फिर से हम लोग यहाँ पे चेंज करके वाई बाई एक्स कर देंगे, तो ये के माइनस वन था तो ये वन माइनस के हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये उसी टर्म में आ गया, d y by d x plus y by x, यहाँ भी वही है d y by d x y by x का, का पावर वन बाई थ्री का पावर वन माइनस के, तो यानी कि one minus k equal to कितना हो जाएगा, वन बाई थ्री। इसको सॉल्व कर लो, k equal to two by three इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम, इसमें क्या है, if the tangent of the curve ये दिया हुआ है, ठीक है, एट द पॉइंट इतना is parallel to the line joining इतना, दो लाइन दिया हुआ है, एक पॉइंट एक पॉइंट ये दिया हुआ है, इसके पैरेलल इसका इस कर्व पे जो टेंजेंट होगा वो इसके इस दोनों लाइन से पैरेलल होगा, सिंपल सी बात है। तो ये लाइन दिया हुआ है, तो इसका पहले आप स्लोप निकाल लो, d y by d x कर लिया इसका, ठीक है, तो ये वन हो गया, एक्स का डिफरेंशिएशन वन, फिर ये साइन वाई का कॉस वाई, फिर d y by d x, ठीक है। तो यहाँ से d y by d x क्या निकल के आ गया, तो one minus one by one minus cos y, ठीक। अब पॉइंट क्या है, वो पॉइंट दिया हुआ ए बी, तो at point A B d y by d x इसी को यहाँ पे निकालेंगे, तो यहाँ तो ए टर्म है नहीं इसके अंदर, तो one by one minus cos B ही रहेगा, ठीक है। ए बी अगर पॉइंट है, इस पॉइंट को यहाँ पे सेटिस्फाई करवाओ तो इसमें ए टर्म नहीं है, राइट, तो one minus one by one minus cos B ही रहेगा, ये क्वेश्चन वन हो गया, ठीक है। अब दो पॉइंट दिया हुआ है, जीरो थ्री टू और वन, तो ये हो गया एक्स वन वाई वन और ये हो गया एक्स टू वाई टू, ठीक है। इन दोनों का दिया हुआ है तो इसका स्लोप फिर से निकाल लो, y two minus y one by x two minus x one, तो हो गया कितना, इतना, इसका वन निकल के आ गया स्लोप, ठीक। तो इसका मतलब ये भी स्लोप है, ये भी स्लोप है, दोनों स्लोप अगर है और दोनों लाइन, दोनों लाइन तो पैरेलल है, इस पे ये एक टेंजेंट होगा और ये दोनों, ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है, इस पॉइंट के पैरेलल इस, इस कर्व पे ये टेंजेंट है, ठीक है। तो इसका दोनों का स्लोप तो इक्वल ही होगा, ये और ये, तो इसका मतलब one by one minus cos B equal to one होगा, राइट। तो cos B equal to zero हो गया। अब cos B equal to zero हो गया तो B equal to pi by two हो सकता है, नहीं तो थ्री पाई बाई टू हो सकता है, ठीक है। ये दोनों निकल के आ गया। अब क्या करना है हम लोगों को, y equal to x plus sine y at A B, यहाँ पे देखना है। तो ए तो ए ही रह जाएगा और बी तो पाई बाई टू, तो एक बार देखेंगे जब P B pi by two है तब ये इक्वेशन क्या होता है, तो y equal to b, y के जगह पे बी डाल दिए और फिर equal to a plus sine B कर दिए, तो यहाँ पे बी निकल गया, ठीक है, b equal to a plus sine pi by two, तो sine pi by two equal to कितना, वन, तो b equal to a plus one निकल के आया, तो b minus a equal to कितना निकल के आया, वन। उसी तरीके से b equal to three pi by two पे भी चेक किए इस इक्वेशन में, तो b रख दिए यहाँ पे, y के जगह पे b हो गया, a plus sine three pi by two, तो यहाँ पे ये माइनस हो गया, तो b minus a equal to minus one, यानी कि b minus a equal to एक बार वन हो रहा है, एक बार माइनस वन हो रहा है, ऐसा किस किस में होता है, जब इसमें मॉड लगा देंगे तो b minus ए का मॉड इक्वल टू वन जो है वो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये सब अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, ये सब आपको आने चाहिए।
अब देखो ये नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो इंटीग्रेशन सिंपल सा है, इसमें क्या है sine five by x by two by sine x by two d x is equal to, ये दिया हुआ है, ये तो सिंपल बात है। अब साइन एक्स बाई टू है तो कॉस एक्स बाई टू से ऊपर भी नीचे भी मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पे sine x by two cos x by two और यहाँ पे टू और ऊपर नीचे भी टू कर दिया तो टू साइन ए और साइन बी हो गया, तो ये और यहाँ पे हो गया साइन टू है तो यहाँ पे एक्स बाई टू है तो साइन एक्स बच गया, ठीक। और यहाँ पे two sine A cos B यहाँ पे लग गया, two sine A cos B, तो यहाँ पे हो गया साइन, इन दोनों को ऐड कर दो फिर प्लस साइन ये माइनस ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या sine three x plus sine two x divided by sine x, simple सा क्वेश्चन है। साइन थ्री एक्स को फिर लिख दो यहाँ पे, three sine x minus four sine cube x होता है, फिर साइन टू एक्स को two sine x plus cos x कर दिया डिवाइडेड बाई साइन एक्स है, फिर यहाँ से यहाँ साइन एक्स साइन एक्स कट जाएगा तो ये थ्री बच जाएगा, फिर माइनस फोर साइन यहाँ से एक साइन कट गया तो स्क्वायर हो गया, ये टू कॉस एक्स हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन सिंपल निकालना है, तो यहाँ पे साइन स्क्वायर को one minus cos two x by two भी लिख दिए, फिर ये टू कॉस हो गया, इसको सबको सिंपली आप इंटीग्रेट कर दो, सिंपल सिंपल फार्मूला, ये तो आपको पता होना चाहिए। तो ये हो गया इसका आंसर। इसमें क्या है, the sum of the first three terms of A G P is S, ठीक है, and their product is twenty seven, ठीक है। तो जीपी में है तो ए बाई आर, ए और ए आर, ये तीन टर्म ले लिया हम लोगों ने, सिंपल सी बात है। इन तीनों का प्रोडक्ट बोल रहा है कि ट्वेंटी सेवन है, तो भाई साहब गुना कर दिए, ये आर ये आर कट गया, तो ए क्यू इक्वल ट्वेंटी सेवन हो गया, तो ए इक्वल टू थ्री हो गया, ठीक है। और इन तीनों का सम बोल रहा है कि एस है, तो अब ए इक्वल टू थ्री हो गया, तो three by r plus three plus three r equal to s हो गया, सिंपल बात। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये three by r plus three r, इस थ्री को इधर ले आओ तो एस माइनस थ्री हो गया, तो यहाँ से आर में क्वाड्रेटिक हो गया ये three r square minus r इतना। अब रियल are के लिए b square minus four a c greater than equal to zero होगा, तो बी स्क्वायर कितना हो गया, ये एस माइनस थ्री का होल स्क्वायर माइनस दिस, तो ये निकल के आ गया, तो सिंपल है। इसको अब सॉल्व करो सॉल्व करो सॉल्व करो, तो ये हो गया s minus nine plus into s plus three, तो एक रूट हो गया माइनस थ्री, एक रूट हो गया नाइन। अब इन दोनों के बीच में नेगेटिव हो जाएगा, इधर पॉजिटिव हो जाएगा, इधर पॉजिटिव हो जाएगा। चाहिए कौन सा, greater than equal to zero, यानी कि माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री तक थ्री को इंक्लूड करते हुए और नाइन से इन्फिनिटी तक नाइन को इंक्लूड करते हुए, तो ये हो गया इसका आंसर। कौन सा है इसका आंसर, इधर है, ठीक है। अब देखते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, इसमें क्या है, माइनस पाई से पाई है और mod pi minus mod x का मॉड है डी एक्स, ठीक है। ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो इसमें क्या है, जिसको मॉड आता है उसको सिंपल, नहीं आता है तो फिर नहीं है, मॉड का फंडा पता होना चाहिए। अब सबसे पहले ये देखो कि माइनस पाई से पाई इस तरह का जैसे ही आता है तो 99% चांसेस होता है कि वो फंक्शन ही इवन होगा और फिर ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा, माइनस ए से a f of x d x integration, तो टू बाहर आ गया, एफ ऑफ एक्स जीरो से ए के लिए इंटीग्रेट करना है हम लोगों को, ठीक है। पहले चेक करेंगे इवन फंक्शन है कि नहीं, कैसे चेक करेंगे, एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है, इवन फंक्शन के लिए क्या होता है, f of minus x equal to f of x अगर निकल के आ गया तो इवन फंक्शन है, तो एफ ऑफ माइनस एक्स यहाँ पे डाल के देख लो, डाला तो माइनस एक्स हो गया इसके अंदर, तो मॉड एक्स के अंदर तो माइनस एक्स डालने से कोई फर्क नहीं पड़ता, फिर से वही फंक्शन निकल गया, यानी कि ये इवन फंक्शन है। अगर इवन फंक्शन है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं कि जीरो से पाई और टू और ये, ये वाला इंप्लीमेंट कर दिया यहाँ पे, ठीक, और ये मॉड एक्स है। अब देखो जीरो से पाई तक है एक्स, तो यानी कि एक्स तो पॉजिटिव ही है ना, जीरो से अगर पाई तक है तो एक्स पॉजिटिव ही है, तो मॉड एक्स का रखने का कोई मतलब नहीं बनता है। तो ये हो गया कितना, ये वाला फंक्शन, यहाँ से भी मॉड हट गया, पाई माइनस एक्स हो गया। अब देखो पाई माइनस एक्स जो मॉड है ये equal to pi by pi minus x कब होगा, जब ये वाला टर्म अंदर में जो होगा greater than equal to zero हो जाए और इक्वल टू माइनस में हो जाएगा ये माइनस पाई प्लस एक्स, जब ये वाला जो टर्म है ये यहाँ पे निगेटिव हो जाए। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये pi is greater than equal to x, इसी को दूसरे तरीके से लिख सकते हैं x is less than pi, less than equal to pi, इसको दूसरे तरीके से लिख सकते हैं x is greater than equal to x is greater than pi. तो अब यहाँ पे ये देखो कि लेस देन पाई है कि नहीं एक्स, यहाँ पे तो जीरो से पाई तक ही है मैक्सिमम, ये जीरो से पाई तक ही गया है, ठीक है, यानी कि यही वाला होगा। एक्स ग्रेटर देन पाई के लिए कोई ऑप्शन ही नहीं है, पाई से आगे ये गया ही नहीं है, तो ये वाला लेना ही नहीं है हम लोग को, सिर्फ ये वाला होगा पाई माइनस एक्स। तो इसको ब्रेक करके हम लोग सिर्फ पाई माइनस एक्स लिख सकते हैं। तो ये हो गया। अब इसके बदले हम लोग ये लिख देंगे टू जीरो से pi pi minus x d x. अब इसको इंटीग्रेट कर ले तो सिंपल है। अब पाई का वैल्यू डाल दो यहाँ पे, जीरो डालने से जीरो हो जाएगा, पाई डालने से pi square minus pi square by two, two into pi square by two, तो पाई स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। ये पंद्रह क्वेश्चन अगर आपसे बनते हैं तो आप समझिए कि आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, नहीं भी बनते हैं फिर भी कोई बात नहीं है, दूसरे क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर पाते हैं तो भी सही है, आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। चलिए ऑल द बेस्ट, फिर हम लोग मिलते हैं अगले पंद्रह बीस क्वेश्चन में। Thank you, तब तक पढ़ाई करते रहिए।